फीड में क्या चेंज करने चाहिए एक फार्मर को?
देखिए, आजकल क्या होगा, अभी तो वो मौसम नहीं आया जहाँ 45 डिग्री है।
जी।
अधिकतर भारत में अभी जो टेम्परेचर चल रहा है वो 35 डिग्री के करीब पहुँचने वाला है।
जी।
अभी भी पहुँचा नहीं है, पाँच सात दिन दस दिन में पहुँच जाएगा।
जी।
तो 35 डिग्री पे क्या मैनेजमेंट वो करेगा कि फीड थोड़ी सी कम खाएगा तो उसको एक तो चार बजे ठंडे समय में दे।
जी।
दूसरा, एक हमारी बहुत गलत जो मैनेजमेंट का एक पार्ट है, वो क्या करते हैं, रात को आठ बजे फीड देते हैं कि बर्ड ज़्यादा खाएगा।
जी।
लेकिन हिंदुस्तान में अधिकतर इलाके, मैं कोस्टल बेल्ट की बात नहीं करता हूँ, जहाँ पे समुंदर का किनारा है, वहाँ हवा बंद हो जाती है।
जी। जी।
हवा बंद को हम हिंदी में बोलते हैं गुम हो गया।
जी।
तो जब हवा बंद होती है तो उस समय ह्यूमिडिटी की कमी से मुर्गियाँ मरनी शुरू हो जाती हैं। बहुत सारे फार्मर अपने अपने ढंग से बहुत सारी चीज़ें करते हैं।
जी।
कोई अपनी छत के ऊपर फूस लगा देता है, जिसको थैच रूप बोलते हैं, पराली लगा लेता है।
जी।
कोई ऊपर स्प्रिंकलर लगा लेता है, कोई शेड के नीचे स्प्रिंकलर लगाता है तो कोई ऊपर लगाता है।
जी। जी।
ठीक है, कोई हर एक आदमी ने कोई बर्ड के ऊपर डायरेक्ट स्प्रे मारता है पानी का, कोई पानी बर्फ़ का पानी पिला देता है मुर्गी को, तो कोई कलगियाँ गीली कर रहा है पानी को, कोई प्लास्टिक का पर्दा लगा रहा है और कोई टाट का पर्दा लगा रहा है।
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
अभी तक हिंदुस्तान में अलग अलग राज्यों में कोई फॉगर्स का इस्तेमाल कर रहा है।
जी।
अभी तक फार्मर्स को इस बात का क्लियर ही नहीं हुआ कि उसको किस चीज़ का उपयोग किस समय करना चाहिए।
जी। नमस्कार, आप देख रहे हैं egiyok News, जहां हम लेकर आते हैं poultry से जुड़ी हर जानकारी आपके लिए। आज हम आए हैं डॉक्टर एस के खन्ना के पास और हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे, जैसे मेडिकेशन का बताया कि सस्ती मेडिकेशंस, सस्ते चीज़ें डाल के भी वो अपनी मुर्गियों को, अपने बर्ड्स को तंदुरुस्त रख सकते हैं। इसके अलावा फीड में क्या चेंज करने चाहिए एक फार्मर को?
देखिए, आजकल क्या होगा, अभी तो वो मौसम नहीं आया जहाँ 45 डिग्री है।
जी।
अधिकतर भारत में अभी जो टेम्परेचर चल रहा है वो 35 डिग्री के करीब पहुँचने वाला है।
जी।
अभी भी पहुँचा नहीं है, पाँच सात दिन दस दिन में पहुँच जाएगा।
जी।
तो 35 डिग्री पे क्या मैनेजमेंट वो करेगा कि फीड थोड़ी सी कम खाएगा तो उसको एक तो चार बजे ठंडे समय में दे।
जी।
दूसरा, एक हमारी बहुत गलत जो मैनेजमेंट का एक पार्ट है, वो क्या करते हैं, रात को आठ बजे फीड देते हैं कि बर्ड ज़्यादा खाएगा।
जी।
लेकिन हिंदुस्तान में अधिकतर इलाके, मैं कोस्टल बेल्ट की बात नहीं करता हूँ, जहाँ पे समुंदर का किनारा है, वहाँ हवा बंद हो जाती है।
जी। जी।
हवा बंद को हम हिंदी में बोलते हैं गुम हो गया।
जी।
तो जब हवा बंद होती है तो उस समय ह्यूमिडिटी की कमी से मुर्गियाँ मरनी शुरू हो जाती हैं। और ये सोचते हैं हमने टेम्परेचर ठंडे में दिया फीड, लेकिन वो उल्टा पड़ जाता है, उस समय नहीं देना।
जी।
फ़ीड को आप दीजिए ढाई से लेके चार बजे के बीच में, ताकि टेम्परेचर चाहे उस समय पैंतीस डिग्री है, लेकिन हवा चल रही होती है, मुर्गी हवा बंद होने से मरती है, टेम्परेचर से नहीं मरती।
जी।
मुर्गी का अडाप्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा होता है, टेम्परेचर को बर्दाश्त कर जाएगा, अट्ठतीस को भी बर्दाश्त करेगा, चालीस को भी बर्दाश्त करेगा, लेकिन हवा बंद को वो बर्दाश्त नहीं करेगा।
जी। जी।
तो ये जो सोचना है कि मैं आठ बजे फ़ीड दूँ, और अधिकतर देखने में आया जो लोग आठ बजे फ़ीड देते हैं या सात बजे देते हैं तो आधे घंटे बाद फ़ीड खाने के बाद मर जाता है, क्योंकि हवा तो होती नहीं है उस समय।
बिल्कुल।
तो एक तो फीडिंग में ये करे, एक फीड की डेंसिटी बढ़ा दे। डेंसिटी का मतलब है तेल डाले उसमें, तेल डाले क्योंकि कम खा रही है, तेल से एकदम क्विक एनर्जी होगी।
जी। जी।
और लोगों के मन में ये थोड़ा सा वहम है कि जी बाजरा गर्म है, मक्का ठंडा है, ये चावल ठंडा है, ऐसा कोई बात नहीं है।
जी। जी।
आप बाजरे से भी वही गर्मी पैदा होती है। ये सारी चीज़ें आयुर्वेदा की आदमी के हिसाब से बनी हुई है, मुर्गी के हिसाब से नहीं बनी हुई है कि बाजरा गर्म है या चावल ठंडा है।
जी।
ये आयुर्वेदा आदमी के हिसाब से इस पर शोध हुए हैं, मुर्गियों के हिसाब से नहीं हुए। तो आप लोग जो है इन सारों की डेंसिटी, विटामिन्स की डोज जो है ये दस परसेंट बढ़ा दें, ट्रेस मिनरल की डोज बढ़ा दें और कार्बोहाइड्रेट को एनर्जी में कम कर लें, दस परसेंट कम कर लें। कार्बोहाइड्रेट का मतलब है मक्का, बाजरा, रागी, चावल, जो भी आप दे रहे हैं उनको कम करके उस एनर्जी को अगर आप ऑयल की शेप में देंगे, क्योंकि ऑयल की एनर्जी लोगों में गलत फहमी है कि ये सोचते हैं कि तेल गर्म होता है, लेकिन ऐसा नहीं है, तेल ठंडा होता है।
जी। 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 जी।
तो आप अगर तेल को दे रहे हैं, तेल अपनी कैलोरीज बढ़ा रहा है, ना कि उसको गर्माइश बढ़ा रहा है, उसको रादर उसको ठंडा कर रहा है।
बिल्कुल।
जबकि मक्का गर्म गर्माइश करेगी, तेल ठंडा करेगा। और दूसरा, अगर आप तेल दे रहे हैं, तेल के साथ आठ दस गुण और है, जैसे जितने फैट सोल्यूबल विटामिन हैं ए डी ई के, उनको खींच के ले जाएगा साथ में। दूसरा क्या है कि जो तेल वाली फीड है वो जिस्म में या हमारी आंतड़ियों में लंबे वक्त तक रहेगी, उसका मूवमेंट स्लो हो जाता है। तो दूसरा इसका जो है तेल का ये फ़ायदा है।
जी।
तीसरा क्या है, तेल हम सिर्फ कैलोरीज बढ़ाने के लिए नहीं देते, फैटी एसिड्स के लिए भी देते हैं।
जी। बिल्कुल।
बहुत सारे फैटी एसिड्स ऐसे हैं जो तेलों में ही पाए जाते हैं। तो इस करके तेल, मीठा सोडा, आंवला, इसको पोटेशियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड और एस्प्रिन, ये पांच चीज़ें सस्ती भी हैं और सारा गर्मी का सीज़न अच्छा निकाल देती हैं।
सर इसके अलावा फार्मर कोई इक्विपमेंट भी लगा सकता है जिससे उसके बर्ड की एफिशिएंसी बनी रहे?
यस, आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा। आज बहुत सारे फार्मर अपने अपने ढंग से बहुत सारी चीज़ें करते हैं।
जी।
कोई अपनी छत के ऊपर फूस लगा देता है, जिसको थैच रूफ बोलते हैं, पराली लगा लेता है।
जी।
कोई ऊपर स्प्रिंकलर लगा लेता है, कोई शेड के नीचे स्प्रिंकलर लगाता है तो कोई ऊपर लगाता है।
जी। जी।
ठीक है, कोई हर एक आदमी ने कोई बर्ड के ऊपर डायरेक्ट स्प्रे मारता है पानी का, कोई पानी बर्फ़ का पानी पिला देता है मुर्गी को।
जी।
जी।
तो कोई कलगियाँ गीली कर रहा है पानी को, कोई प्लास्टिक का पर्दा लगा रहा है और कोई टाट का पर्दा लगा रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अभी तक हिंदुस्तान में अलग अलग राज्यों में कोई फॉगर्स का इस्तेमाल कर रहा है।
जी।
अभी तक फार्मर्स को इस बात का क्लियर ही नहीं हुआ कि उसको किस चीज़ का उपयोग किस समय करना चाहिए।
जी।
जहाँ तक मेरा कहने का सवाल है, प्लास्टिक का कर्टन तब लगाया जाता है जब लू को बचाना है।
बिल्कुल।
अगर लू नहीं है तो आपको टाट का पर्दा लगेगा। फिर टाट का पर्दा कई छः इंच छः फुट का लगाते हैं, कई लोग आठ फुट का लगाते हैं।
बिल्कुल। जी।
और मैं तो ये बोलता हूँ, टाट का पर्दा अगर लगाना है तो ऊपर से नीचे तक जैसे घर के पर्दे होते हैं, रिंग लगा के आप सारा पर्दा लगाइए और छत के ऊपर स्प्रिंकलर लगा लीजिए ताकि टाट जो है गीला रहे।
जी।
तो इस तरीके का आप कीजिए। और इंसुलेशन अगर और बेटर करनी है तो अंदर आजकल एल्युमिनियम फॉइल मिलती हैं। अब कोई आदमी सोचता है कि मैं एल्युमिनियम फॉइल लगाऊं या ऊपर मैं पराली लगाऊं, मैं तो कहता हूं एक प्लस एक दो और प्लस एक तीन होते हैं, तो तीनों ही काम कर लीजिए।
जी। बिल्कुल।
ऊपर स्प्रिंकलर भी लगाइए, ऊपर पराली भी लगाइए और साथ में इसको जो है ये भी लगाइए, एल्युमिनियम फॉइल भी लगाइए। तो जब ये एक प्लस एक प्लस तीन कर हो जाएंगे एक, तो आपका टेम्परेचर पाँच से सात डिग्री नीचे आ जाएगा। तो यानी कि अगर बाहर का पैंतालीस है तो चालीस पे मुर्गी नहीं मरती है, ठीक है ना।
बिल्कुल।
चालीस तक वो बर्दाश्त करना शुरू कर देती है और मरेगी भी तो बहुत कम मरेगी।
बिल्कुल।
तो ये ये सोचना कि मैंने ये काम कर लिया, या दूसरा एक बहुत बड़ी गलती है, फार्मर क्या करता है, सीलिंग फ़ैन लगाता है घूमने वाले, छत पे घूमने वाले।
जी।
poultry में साठ डिग्री के एंगल पे हॉरिजॉन्टल पंखे, जिसको पेडेस्टल फैन कहते हैं, वो खंभों पे लगा देने चाहिए जो साठ फुट दूर तक हवा फेंकता है।
जी। जी।
हर साठ फुट की दूरी पे एक पंखा लगा दिया जाए और बार बार मोटर चला के उसको ठंडा पानी पिलाया जाए। तो यही है। और बाकी अपना जो है मौसम विभाग के अनुसार अपना देखते जाए कि अगले चौथे पाँचवें दिन जिस दिन आपका वो दिखा रहा है, विभाग दिखा रहा है कि पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर है, उस दिन फीड को बंद ही कर दिया जाए। दिया जाए तो रात को बारह बजे दी जाएगी, क्योंकि दो या तीन घंटे के बाद फीड खाने के बाद गर्माइश पैदा होती है बॉडी में और वो मुर्गियाँ मरनी शुरू हो जाती हैं। तो मौसम विभाग के टच में रहे। आजकल सारा कुछ लैपटॉप में आता है, सारा कुछ हमारे हाथ में मोबाइल में आता है, तो सारा डाटा हमारे पास सब कुछ है।
मोबाइल। मोबाइल।
तो हम तो अपना डाटा को फीड कर लें, भाई ये अपने अपने सुपरवाइज़र को बता दें, अपने मुंशी को बता दें, भाई हमारा पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर इस तारीख को है, इस दिन सुबह दाना नहीं डालना है, मुर्गी सुबह भूखी रहेगी, उसकी कसर हम रात को पूरी कर देंगे।
बिल्कुल। जी।
तो इन चीज़ों का हमने ध्यान रखना है।
धन्यवाद डॉक्टर साहब।
Thank you very much, thank you very much.
तो ये थे हमारे साथ डॉक्टर एस के खन्ना। आप ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।